नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हमारे द्वारा जो एक नया टॉपिक स्टार्ट किया गया था मध्य प्रदेश का पुनर्गठन, उसके जिले और उसके संभाग, तो उससे संबंधित जो हमारा पार्ट वन था वह हमने अपलोड कर दिया है और पार्ट वन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे वह हमने डिस्कस भी कर लिए हैं। आज का यह जो वीडियो है उसी से संबंधित है, लेकिन उसका यह पार्ट टू है। तो आज के इस वीडियो में जो है हम बीस क्वेश्चन इसी इसी टॉपिक से जो है कवर करने वाले हैं या इसी टॉपिक से संबंधित बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो है हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो आपसे यहाँ पर एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जो है आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही सबसे लास्ट में देखने के बाद जो है आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि यह जो बीस क्वेश्चंस हमारा द्वारा जो है आज आपके कवर कराए गए, इनमें से जो है आपके कितने आंसर जो है आपके सही हुए हैं। तो आपके जितने आंसर यहाँ पर सही होते हैं आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि हमें पता चल सके कि जो आपकी तैयारियाँ है वह किस लेवल तक चल रही है, या आप स्वयं को पता चल सके कि आप जो है किस लेवल तक जो है आपकी तैयारी हो चुकी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। वीडियो शुरू करने से पहले एक जानकारी और यहाँ पर आपको बता देते हैं कि इसकी पीडीएफ अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको हमारा यह जो ऐप है इसको डाउनलोड करना होगा और उसको डाउनलोड करने के बाद आप जो है वहाँ से पीडीएफ ले सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले पहला जो क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के इस वीडियो के वीडियो का पहला हमारा क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के किस जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल सर्वाधिक है। चार ऑप्शन है, मंडला, छिंदवाड़ा, सिवनी या जबलपुर। तो इसका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन बी, छिंदवाड़ा जो जिला है मध्य प्रदेश में या, या मध्य प्रदेश का जो छिंदवाड़ा जिला है इसका मध्य प्रदेश में जो है सर्वाधिक भौगोलिक क्षेत्र है या क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला आपका कौन सा है, तो यह आपका छिंदवाड़ा जिला है। देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक बड़ा बड़ा जिला कौन सा है, तो यह छिंदवाड़ा है, जिसका कुल क्षेत्रफल 11,815 वर्ग किलोमीटर है। जबकि मंडला की यहाँ पर बात करें तो यह अट्ठा अट्ठावन सौ वर्ग किलोमीटर, सिवनी जो है आठ हज़ार सात सौ अट्ठावन वर्ग किलोमीटर, वहीं जबलपुर पाँच हज़ार दो सौ ग्यारह वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में आपका फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देख लेते हैं कि राज्य पुनर्गठन के आधार पर मध्य प्रदेश राज्य से छत्तीसगढ़ राज्य को किस वर्ष में अलग किया गया। तो 31 अक्टूबर 2000 को जो है आपका जो छत्तीसगढ़ है मध्य प्रदेश से अलग हुआ था। तो यह डेट जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनती है। देखिए 31 अक्टूबर 2000 को अलग हो गया था, लेकिन यह जो विभाजन है आपका कब से लागू हुआ, तो 1 नवंबर 2000 से जो है आपका लागू हुआ था। इसलिए इस प्रकार कहा जाता है कि वर्तमान स्वरूप में जो हमारा मध्य प्रदेश है वह कब आया था, तो 1 नवंबर 2000 को आया था। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी। देश का हृदय मध्य प्रदेश अपनी स्थापना के बाद से ही छत्तीसगढ़ के पृथक्करण का दबाव झेलता रहा है। आखिरकार लंबे संघर्ष के बाद 31 अक्टूबर 2000 को छत्तीसगढ़ राज्य पुनर्गठन के आधार पर मध्य प्रदेश से अलग होकर पृथक राज्य के रूप में अपने अपने अस्तित्व में जो है आ गया था। तो देखिए 31 अक्टूबर को इस प्रकार का फैसला लिया गया था और 1 नवंबर 2000 से जो है यह आपका लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए, जो बता रहा था वही आ गया है कि मध्य प्रदेश का वर्तमान स्वरूप कब से है, तो यह है आपका जो है एक एक ग्यारह दो हज़ार से, एक नवंबर एक नवंबर 2000 से जो है मध्य प्रदेश का आपका वर्तमान स्वरूप है। यानी कि अभी का जो वर्तमान स्वरूप आप देख रहे हैं यह कब अस्तित्व में आया था, तो एक नवंबर 2000 को जो है आपका अस्तित्व में आया था। अगला अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन जो है वह है कि नर्मदापुरम किस संभाग का नया नाम है। चार ऑप्शन है, होशंगाबाद, शहडोल, जबलपुर या रीवा। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है होशंगाबाद संभाग का नया नाम जो है आपका नर्मदापुरम संभाग है। देखिए यह जो होशंगाबाद संभाग है इसके अंतर्गत आपके तीन जिले आते हैं। एक तो आपका खुद आता है होशंगाबाद ही आता है, दूसरा आता है यहाँ पर आपका बैतूल जिला और तीसरा जो आपका यहाँ पर आएगा वो आएगा हरदा जिला। तो यह जो तीन जिले हैं आपके होशंगाबाद संभाग के अंतर्गत आते हैं। सॉरी, होशंगाबाद संभाग नहीं बोलना चाहिए चूंकि इसका नाम परिवर्तित होकर नर्मदापुरम संभाग हो गया है, इसलिए हम जो है इस प्रकार से बोल सकते हैं कि नर्मदापुरम संभाग के अंतर्गत आपके तीन जिले आते हैं, होशंगाबाद, बैतूल और हरदा। यहाँ पर जो है डिस्क्रिप्शन में आप इसमें देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष 2008 में होशंगाबाद संभाग में एक और जिला बैतूल को जोड़कर उसका पुनर्गठन करते हुए नया नाम नर्मदापुरम किया गया था। तो देखिए होशंगाबाद संभाग का नाम नर्मदापुरम संभाग किस वर्ष में किया गया, तो यह जो वर्ष है हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है, वर्ष 2008 में इसका नाम जो है परिवर्तित हुआ था। होशंगाबाद शहर की स्थापना की की स्थापना मांडू मालवा के द्वितीय राजा सुल्तान होशंग शाह गोरी के द्वारा जो है आपकी पंद्रहवीं शताब्दी के आरंभ में की गई थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि जबलपुर एक महत्वपूर्ण है और वह किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है। जबलपुर जो है आपका एक महत्वपूर्ण शहर है और यह जो है किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो यह जो है आपका महाकौशल क्षेत्र के अंतर्गत आता है और महाकौशल क्षेत्र की राजधानी भी आपका जबलपुर रह चुका है। महाकौशल मध्य प्रदेश राज्य के केंद्र में स्थित जबलपुर राज्य के सबसे महत्वपूर्ण शहरों में से एक है। यह मध्य प्रदेश के महाकौशल क्षेत्र में संस्कारधानी के नाम से जाने जाने वाला भी शहर जो है आपका है। साथ ही संगमरमर की नगरी के नाम से भी जबल जबलपुर को आपका जाना जाता है। अगला यहाँ पर है कि इंदौर जिले में महू जो है, इसको महू जो है इंदौर जिले में आपका महू जो कि महू जो कि इंदौर जिले में आपका स्थित है, इसका डॉक्टर अंबेडकर नगर के रूप में नामांकरण कब किया गया। देखिए जो महू था इसको अब जो वर्तमान में डॉक्टर अंबेडकर नगर के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर हमसे ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो अंबेडकर नगर को पहले महू के नाम से जाना जाता था, तो महू से अंबेडकर नगर नगर में जो है इसका नामांकन जो है आपका किस वर्ष में किया गया है? तो वर्ष 2003 में जो है इसका नामांकन जो है आपका महू से अंबेडकर नगर किया गया था। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखने से पहले इससे जुड़ी जानकारी और देख लीजिए। मध्य प्रदेश राज्य में कांग्रेस के तत्कालीन मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के शासनकाल के दौरान दलितों के मसीहा के सम्मान में जून 2003 में महू का नाम बदलकर अंबेडकर नगर रखने का फैसला भी जो है आपका लिया गया था, जबकि महू डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली भी जो है आपका रहा है। और इनका जो जन्म है अगर आपसे पूछा जाए तो कब हुआ था, तो 14 अप्रैल 1894 को जो है आपका भीमराव अंबेडकर जी का जो जन्म है मध्य प्रदेश के महू में ही जो है आपका हुआ था। देखिए वहीं अगर देखिए यहाँ पर 14 अप्रैल 1894 को जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जो है आपका जन्म हुआ था और इन इन्हीं का जन्म जो है आपका महू में हुआ था, इसलिए महू का नाम बदलकर जो है आपका भीमराव अंबेडकर कर दिया गया था। वहीं जो हमारा जो मध्य प्रदेश की एक जगह है जिसका नाम है आपका भाबरा, भाबरा नामक जो जगह है जो कि आपके अलीराजपुर में स्थित है और यहाँ पर जो चंद्रशेखर आज़ाद जी थे उनका जन्म हुआ था, तो इसका नाम बदलकर भी जो है आपका चंद्रशेखर आज़ाद नगर कर दिया गया था। और किस वर्ष में किया गया था, तो वर्ष 2013 में किया, सॉरी 2011 में जो है आपका किया गया था। तो देखिए मध्य प्रदेश के हमारे दो ऐसे प्रमुख शहर, पहला है महू और दूसरा है आपका भाबरा, इन दोनों के नाम जो है परिवर्तन हुए हैं। जो महू है इसका नाम आपका डॉक्टर अंबेडकर नगर किया गया है, कब किया गया, 2003 में किया गया। वहीं जो भाबरा जहां पर चंद्रशेखर आज़ाद जी का जन्म हुआ था उसका नाम जो है आपका बदलकर क्या किया गया, चंद्रशेखर आज़ाद नगर किया गया। और किस वर्ष में जो है आपका किया गया था, तो यह जो है आपका 2011 में किया गया। तो इन दोनों का जो नाम है और किस वर्ष यह परिवर्तन हुआ हमारे लिए इम्पोर्टेंट बनता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल का संभाग कौन सा है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मध्य प्रदेश में वर्तमान में 10 संभाग है और इस 10 संभाग में सबसे अधिक क्षेत्रफल जो है किस संभाग का है, तो वह है आपका जबलपुर संभाग का। आपकी जानकारी के लिए और बता दें कि अगर पूछा जाए कि जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है, तो वह भी जो है आपका जबलपुर संभाग आएगा। और क्षेत्रफल के आधार पर भी मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा संभाग आपका जबलपुर संभाग ही है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए, इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश का अधिकतम क्षेत्रफल वाला संभाग जबलपुर है और प्रश्न में दिए गए संभाग और उनके क्षेत्रफल जो है इस प्रकार है। जबलपुर संभाग जो है आपका अट्ठावन हज़ार तीन सौ छाछठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। वहीं इंदौर संभाग जो है आपका तिरालीस तिरालीस हज़ार चौंसठ वर्ग किलोमीटर में जो है आपका फैला हुआ है। और साथ ही देखिए अलग अलग स्रोतों में जिलों और संभागों के क्षेत्रफल में जो है अंतर संभव हो सकता है, यानी कि अलग अलग बुकों में जो है आपको अलग अलग देखने को मिलेगा, लेकिन इतना पक्का है कि जो जबलपुर संभाग है इसका क्षेत्रफल सर्वाधिक है और जनसंख्या भी यहाँ पर सर्वाधिक है।
वहीं देखिए, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जबलपुर संभाग के अंतर्गत कितने जिले आते हैं तो आपके आठ जिले आते हैं। वहीं इंदौर संभाग के अंतर्गत भी जो है आपके आठ जिले आते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है कि तीनों क्षेत्रों को मध्य प्रदेश के रूप में विलय कर दिया गया था, वे वे क्षेत्र कौन से हैं? तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन डी जो है राइट आंसर बनता है। मध्य भारत, विंध्य प्रदेश और भोपाल, इन तीनों क्षेत्रों को जो है मध्य प्रदेश के रूप में आपका विलय कर दिया गया था। तो मध्य भारत, विंध्य प्रदेश और भोपाल, ये तीनों जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं, या इनका जो डी ऑप्शन है वह हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। स्वतंत्रता के समय मध्य प्रदेश नाम से कोई राज्य अस्तित्व में नहीं था। उन्नीस सौ सैंतालीस में राज्यों की जो श्रेणियां बनी थी उसमें पार्ट ए में सीपी बरार, पार्ट बी में मध्य भारत का प्रांत, पार्ट सी में विंध्य प्रदेश और भोपाल राज्य आपके शामिल थे। वहीं एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर गठित हुए मध्य प्रदेश राज्य में उक्त क्षेत्रों को सम्मिलित किया गया। हालांकि कुछ क्षेत्रों में आपका फेरबदल भी हुआ था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि एक नवंबर 2000 को गठित छब्बीसवें राज्य छत्तीसगढ़ में मध्य प्रदेश के कितने जिलों का समावेश हुआ था? तो जब आपका छब्बीसवां राज्य बना छत्तीसगढ़ सन 2000 में, तब जो है आपके मध्य प्रदेश में इकसठ जिले हुआ करते थे। लेकिन जब छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग हुआ तो जो इकसठ जिले थे उनमें से जो है आपके यहाँ पर सोलह जिले जो है आपके छत्तीसगढ़ राज्य को दे दिए गए थे। तो एक नवंबर 2000 को जब छत्तीसगढ़ राज्य का गठन हुआ तब जो है छत्तीसगढ़ राज्य में जो है कितने जिलों का समावेश किया गया था? तो 16 जिलों का आपका समावेश हुआ था। एक नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ राज्य का गठन हुआ है, जिसमें मध्य प्रदेश के 16 जिलों का आपका समावेश हुआ था। अविभाजित मध्य प्रदेश में आपके इकसठ जिले थे, उनमें अलगाव के बाद 45 जिले शेष बचे थे। और वर्तमान में मध्य प्रदेश में बात करें तो जिलों की संख्या कितनी है? तो बावन जिले हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि 2011 की जनगणना के आधार पर मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल में सबसे छोटा जिला कौन सा है? चार ऑप्शन है, अनूपपुर, दतिया, अलीराजपुर या कटनी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है दतिया जिला। 2011 की जनगणना के आधार पर मध्य प्रदेश का जो है क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे छोटा जिला है। दिए गए विकल्पों के अनुसार वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से उक्त जिलों में सबसे छोटा जिला आपका दतिया है, जिसका क्षेत्रफल आपका 2902 वर्ग किलोमीटर है, जबकि अनूपपुर तीन हज़ार सात सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर, अलीराजपुर तीन हज़ार एक सौ बयासी वर्ग किलोमीटर तथा कटनी चार हज़ार नौ सौ पचास वर्ग किलोमीटर क्षेत्र वाले जिले हैं। उल्लेख उल्लेखनीय है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला जो है आपका भोपाल है, जिसका क्षेत्रफल दो हज़ार सात सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर है तथा दूसरे स्थान पर दो हज़ार सात सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर के साथ आपका आगर मालवा आता है तथा दतिया तीसरे स्थान पर है। और अगर वर्तमान परिदृश्य को देखते हुए बात करें तो वर्तमान में सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से कौन सा है तो आपका निवाड़ी है, लेकिन यहाँ पर जो क्वेश्चन में है हमें 2011 की जनगणना के अनुसार पूछा गया था, इसलिए यह जो दतिया जिला है यह 2011 की जनगणना के अनुसार आपका जो है सबसे छोटा जिला है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देखते हैं कि मध्य प्रदेश का कौन सा जिला रतलाम, धार, इंदौर, आगर मालवा, देवास और शाजापुर के साथ अपनी सीमा साझा करता है। चार ऑप्शन है होशंगाबाद, उज्जैन, कटनी या छिंदवाड़ा। तो इसका आपका ऑप्शन बी यानी कि उज्जैन जो है सही जवाब बनता है। तो मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले की जो सीमा है मध्य प्रदेश के छह जिलों रतलाम, धार, इंदौर, आगर मालवा, देवास तथा शाजापुर के साथ साझा करती है या उसको छूती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि भोपाल किस वर्ष, भोपाल जो है किस वर्ष मध्य प्रदेश की राजधानी बना था। चार ऑप्शन है 1992, 1938, 1956 या 1947। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है 1956 में भोपाल को जो है आपके मध्य प्रदेश की राजधानी बनाया गया था। लेकिन आपकी जानकारी के लिए यहाँ पर बता दें कि भोपाल जो है उस समय यानी कि जब राजधानी बना तब सीहोर जिले की जो है आपकी तहसील हुआ करता था, लेकिन इसे उन्नीस सौ बहत्तर में जो है आपका पूर्ण जिला या जिला जो है आपका बनाया गया तो उन्नीस सौ बहत्तर में इसको जिला बनाया गया था। लेकिन राजधानी जब मध्य प्रदेश का पुनर्गठन हुआ था तभी जो है इसको बना दिया गया था। देख लीजिए यहाँ पर जो हमने बताया वही जो है आपको यहाँ पर बताया है कि मध्य प्रदेश का गठन 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन की सिफारिशों के आधार पर भोपाल राज्य वर्तमान मध्य प्रदेश का जो है अंग बना तथा नवीन मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल को बनाया गया है, जो कि पूर्व में सीहोर जिले की एक तहसील भी हुआ करता था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर के क्षेत्रफल के घटते क्रम में जिलों का सही क्रम बताइए, यानी कि सबसे बड़ा जिला हमें बताना है, उसके बाद छोटे छोटे जिले जो है यहाँ पर बताते जाने हैं। तो हमने कुछ क्वेश्चन कुछ क्वेश्चन कुछ देर पहले ही जो है एक क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया था कि क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो वह हमारा छिंदवाड़ा है। तो तीनों ऑप्शन में हमारा छिंदवाड़ा तो यहाँ पर आ रहा है, लेकिन उसके बाद किसका स्थान आता है, तो उसके बाद आपका सागर जिला आता है, उसके बाद शिवपुरी आता है और उसके बाद बैतूल जिला आता है। तो चलिए इनसे जुड़ी जानकारी और यहाँ पर देख लेते हैं कि जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश के सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले जिलों का सही क्रम इस प्रकार है। छिंदवाड़ा जो है इसका आपका क्षेत्रफल कितना है, तो 11,815 वर्ग किलोमीटर है। इसके बाद सागर का स्थान आता है, तो सागर का जो क्षेत्रफल है दस हज़ार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। वहीं शिवपुरी की बात करें तो इसका जो आपका क्षेत्रफल है दस हज़ार छाछठ वर्ग किलोमीटर है। और बैतूल की यहाँ पर बात करें तो दस हज़ार तिरालीस वर्ग किलोमीटर है। वहीं बालाघाट नौ हज़ार दो सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि क्षेत्रफल के बढ़ते क्रम में जिलों का सही क्रम है, तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब आएगा कि इनमें से कोई नहीं, यानी कि यह जो तीनों क्रम आपके दिए गए हैं यह गलत है। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ और जानकारी।
जनगणना निदेशालय भारत सरकार की जनगणना 2011 के अनुसार प्रदेश में क्षेत्रफल की दृष्टि से बढ़ते क्रम में जिलों का जो क्रम है निम्नानुसार है। तो सबसे जो छोटा जिला है हमारे क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से वह निवाड़ी जिला है और इस यह जो है तेरह सौ अट्ठारह वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। इसके बाद भोपाल का नंबर आता है जो कि दो हज़ार दो हज़ार सात सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। वहीं इसके बाद आगर मालवा आता है जो कि दो हज़ार सात सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर में फैला है। इसके बाद दतिया जिला दो हज़ार नौ सौ बावन वर्ग किलोमीटर में और लास्ट में अलीराजपुर तीन हज़ार एक सौ बयासी वर्ग किलोमीटर में जो है आपका यहाँ पर फैला हुआ है। तो इसलिए हमारा जो ऑप्शन डी है यहाँ पर राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश राज्य के सीमांत जिले कौन कौन से हैं, यानी कि जहाँ पर सीमा मध्य प्रदेश की सीमा का अंत होता है ऐसे जिले कौन से हैं। तो बात करें कि अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश का पूर्वी जिला कौन सा है तो यह है आपका सिंगरौली जिला। पश्चिमी जिला कौन सा है? उत्तरी जिला। पश्चिमी जिला आपका कौन सा है? अलीराजपुर है। उत्तरी जिला कौन सा है? मुरैना है। और दक्षिणी जिला कौन सा है? तो यह आपका बुरहानपुर है। यानी कि ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश का अगर यहाँ पर देख ले कि ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया और ये वेस्ट हो गया। तो अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है तो ये आपका सिंगरौली जिला हो जाएगा। और मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है तो ये आपका अलीराजपुर जिला हो जाएगा। और मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है तो ये आपका मुरैना जिला हो गया। और मध्य प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है तो ये आपका बुरहानपुर जिला हो गया। तो देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक पूर्वी जिला सिंगरौली, पश्चिमी जिला अलीराजपुर, उत्तरी जिला मुरैना और दक्षिणी जिला आपका बुरहानपुर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि जिला बनने से पहले भोपाल किस जिले की तहसील हुआ करता था। चार ऑप्शन है, रायसेन, सीहोर, विदिशा या मंदसौर। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है सीहोर जिले की जो है तहसील आपका हुआ करता था। जिला बनने से पूर्व भोपाल सीहोर जिले की एक तहसील था। मध्य प्रदेश के गठन के बाद राज्य की राजधानी भोपाल सीहोर जिले का हिस्सा था। यह उन्नीस सौ बहत्तर में विभाजित किया गया और एक नया जिला भोपाल का जो है आपका गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि इंदौर डिवीजन में कितने जिले हैं या इंदौर संभाग में आपके कितने जिले हैं। तो इंदौर संभाग के अंतर्गत जो है आपके दस जिले आते हैं। और कौन कौन से जो है आपके इंदौर संभाग के अंतर्गत दस जिले आते हैं उनके नाम इस प्रकार है। पहला तो आपका जो इंदौर जिला है वही आता है, उसके बाद आपका आ जाएगा अलीराजपुर जिला, उसके बाद आ जाएगा आपका झाबुआ जिला, उसके बाद धार, बड़वानी, खंडवा, खरगोन, यह जो जिले हैं आपके इंदौर जिले, इंदौर संभाग के अंतर्गत ही आते हैं। मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश के दस ऐसे जिले हैं जो कि आपके इंदौर संभाग के अंतर्गत आते हैं। देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो इंदौर डिवीज़न या इंदौर जो आपका संभाग है इसके अंतर्गत जो है आपके दस जिले आते हैं। कौन कौन से आपको बता दिए हैं, बड़वानी, बुरहानपुर, धार, इंदौर, झाबुआ, खंडवा, खरगोन और अलीराजपुर। यह जो दस जिले हैं, सॉरी जो आठ जिले हैं वह आपके इसके अंतर्गत आते हैं। मध्य प्रदेश में संभागों की संख्या आपकी दस है, लेकिन जो इंदौर संभाग है इसके अंतर्गत आपके आठ जिले आते हैं। सॉरी यहाँ पर जो है आंसर आपको गलत बता दिया गया है। इसका जो आंसर आएगा आपका ऑप्शन ए आएगा। ऑप्शन ए जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनेगा।
इंदौर संभाग के अंतर्गत जो है आपके आठ जिले आते हैं। मुझे जो है यहाँ पर संभाग ध्यान में रह गया कि मध्य प्रदेश में संभागों की संख्या तो आपकी दस है, लेकिन जो इंदौर संभाग है उसके अंतर्गत आपके आठ जिले आते हैं और कौन कौन से उनके ये नाम यहाँ पर आपको बता दिए गए हैं। चलिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय प्रांत का गठन किस वर्ष में हुआ था? चार ऑप्शन है, अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ तिरसठ, अठारह सौ बासठ या अठारह सौ साठ। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन ए, अठारह सौ इकसठ में केंद्रीय प्रांत का जो है आपका गठन हुआ था। वर्ष अठारह सौ इकसठ में ब्रिटिश सरकार द्वारा जो है इसका गठन किया गया था। केंद्रीय प्रांत ब्रिटिश भारत का एक प्रांत हुआ करता था, जिसमें मध्य भारत में मुगल और मराठों पर ब्रिटिश विजय सम्मिलित क्षेत्र थे, जो वर्तमान मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ व महाराष्ट्र राज्यों के क्षेत्र भी हुआ करते थे। इसकी राजधानी नागपुर थी, जो कि केंद्रीय प्रांत उन्नीस सौ छप्पन में केंद्रीय प्रांत व बरार आपका बन गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सिंगरौली का जिला मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो चार ऑप्शन है, बेड़न, सिंगरौली नगर, सराय या चितरंगी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है सिंगरौली का जो जिला मुख्यालय है बेड़न है। और जो बेड़न है इसी को जो है मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी भी जो है आपका कहा जाता है। चूंकि यह आपका यहाँ पर सिंगरौली जिले में स्थित है, इसलिए सिंगरौली को जो है मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी आपका कहा जाता है। बेड़न मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले में एक नगर और एक नगर पालिका बोर्ड है। यह राज्य के पूर्वोत्तर के कोने में स्थित है। बेड़न सिंगरौली जिले का प्रशासनिक मुख्यालय है। सिंगरौली मध्य प्रदेश का पचासवां जिला है, जो मध्य प्रदेश के सीधी जिले से अलग हुआ था और ऐतिहासिक दृष्टि से सिंगरौली रीवा रीवा बघेलखंड रियासत का एक क्षेत्र भी था। अगला क्वेश्चन है और इस आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि मध्य प्रदेश को एक पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? तो देखिए चार ऑप्शन है, एक नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन या इकतीस नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश को जो है आपका पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। बाईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में न्यायाधीश फजल अली की अध्यक्षता में पहले राज्य पुनर्गठन आयोग का जो है गठन किया गया था। इस आयोग ने तीस सितंबर उन्नीस सौ पचपन को अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। आयोग की रिपोर्ट आने के बाद ही उन्नीस सौ छप्पन में नए राज्यों का निर्माण हुआ और चौदह राज्य और छह केंद्र शासित राज्य आपके यहाँ पर बने थे, जिनमें आपका मध्य प्रदेश भी शामिल था। अतः एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश को एक पूर्ण राज्य का जो है दर्जा आपका प्राप्त हुआ था। तो इसी के साथ हमारा यह जो आज का यह जो वीडियो था समाप्त तो होता है। साथ ही जो मध्य प्रदेश का पुनर्गठन है, जिले एवं संभाग से संबंधित जो हमारा टॉपिक था यह भी जो है यहीं पर एंड होता है। तो आपको वीडियो कैसा लगा और इस बीस क्वेश्चन में से जो है आपके कितने क्वेश्चन सही रहे यह जो है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। Thank you very much.